राहुल वैदे और दिशापरमार के शादी की डीटेल्स और फंक्शन की डीटेल्स कुछ सामने आ रहे हैं कब है इनकी शादी क्या कुछ फंक्शन्स होने वाले हैं चलिए बताऊंगी आपको इस बारे में बड़ा खुलासा करने वाली हो इस वीडियो में में नमस्कार मैं सनक्दास पागत करती हुआ आप सभी का अमारे चैनल पर गाइज दिशापरमार और राहुल वैदी की शादी वन अदो मोस्ट हॉटस टॉपिक है क्योंकि आप सभी का एक्साइटमेंट लेवल बलकुल डबल है इनकी शादी के लिए हालार कि आपको बता दू कि इनकी जो रोमांटिक स्टोरी रही है वो बेहरी रोमांटिक रही है नाशनल टेलिवर्शन पर राहुल वैदी ने प्रपोस किया था शादी के लिए जिसके बाद दिशा ने हां कह डाला और अब सभी का फोकस सिर्फ और सिर्फ शादी पर ही ब महीना सेट किया गया है इनकी शादी के लिए तो जून के महीने में शादी होने वाली है हलाकि अभी डीटेल्स नहीं आये हैं डेट के बारे में डेट का खुलासा नहीं हुआ है कि किस तारीख को शादी होने वाली है लेकिन मन्थ तो जरूर रिवील हो गया है कि जून के म ते टीवी इंडस्ट्रीज के लोग यानि कि उनके टीवी सेलब्स फ्रेंड्स और उनके सिंगर फ्रेंड्स उनके मीडिया के जितने भी फ्रेंड्स हैं इनके लिए specially अलग से पार्टी दखी जाएगी जिसमें राहुल वैद्य इन तमाम फ्रेंड्स को अलग से पार्टी देने वाले हैं फिलहाल अभी राहुल और दिशा जो हैं वो मीडिया इंटर्व्यूस से बचते हुपे नजर आ रहे हैं ना कोई ग्यादरिंग में जा रहे हैं ना कोई मीडिया इंटर्व्यूस कर रहे हैं फिलहाल दिशा और राहुल अपना वेकेशन्स प्लान कर रहे हैं शॉपिंग कर रहे हैं, एंजॉइमेंट कर रहे हैं और अपने फंक्शिन्स की प्लानिंग कर रहे हैं तो इसका मतलब साफ है कि तीन-चार महीनों के बाद शादी है तो जायसी बात है, तैयारिया भी काफी करनी है और इस वचे से दिशा परमार और राहुल वैद इन सबी तैयारियों में बिजी चल रहे हैं काफी बिजी स्केडियूल से हैं, इसकी वचे से उन्होंने अब भी बिग बॉस से निकलने के बाद एक भी उनका ऐसा कुछ खास मीडिया इंटराक्शन दिशा और राहुल का नहीं हो पाया है So guys, क्या कहना चाहेंगे आप, कितने excited हैं राहुल और दिशा की इस शादी की खुशी के लिए फिलहाल दिशा ने भी एक वीडियो भी शेयर किया था, मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था जिसमें वो उच्छल कूद रही है, यानि कि शादी की ही खुशी होगी, जाहिल सी बात है आप भी देखे, बताईए क्या कहना चाहेंगे इस जोड़ी इस कपल की शादी के लिए कमेंट बॉक्स में जरू बताएं, तमाम बॉलिफोर्ट टीवी दुनिया से जोड़ी हरे कबरों के लिए देखते रहे हमारा चैनल